हर एक चीज में ना या तो पैसा लगेगा या समय, लेकिन दोनों ही केस में हर मैन्युफैक्चरर जो प्रोडक्ट बना रहा है वो हंड्रेड परसेंट। तो आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि भाई manufacturing सेटअप लगाऊंगा तभी बिजनेस कर पाऊंगा? खुद का manufacturing सेटअप लगाओ, क्योंकि आपको अगर आप सच में बिजनेस को लेकर सीरियस हैं तभी ये वीडियो को ध्यान से देखें। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, हम में से बहुत सारे लोग अपनी लाइफ में बिजनेस का सेटअप करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास कई बार इतनी पूंजी नहीं होती कि वो खुद का manufacturing सेटअप लगा सकें। ऐसे में वो मायूस हो जाते हैं कि यार पैसे नहीं है तो manufacturing करें कैसे। तो मैं आज आपको जो बात बताने वाला हूँ ना, वो आपको पूर्ण रूप से इस बात के लिए तैयार कर देगी कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपके पास manufacturing करने के लिए पैसे हैं या नहीं है, आप आसानी से बहुत सारी सेल कर सकते हैं और जिस इंडस्ट्री में चाहें कुछ समय बाद उसकी manufacturing भी शुरू कर सकते हैं। आज दुनिया की बड़ी से बड़ी कंपनी Outsourcing करती है। जैसे मैं एग्जाम्पल के माध्यम से बताऊं, सुजुकी जैसी कंपनी जो कार manufacturing कंपनी और लाखों गाड़ियां पर मंथ प्रोड्यूस करती है, वो कंपनी भी आउटसोर्स करती है। हर कंपनी अपनी कंपनी से बनने वाले प्रोडक्ट में हर चीज़ का निर्माण खुद नहीं करती, खुद manufacturing नहीं करती, वो बहुत सारे Vendors से आउटसोर्स करती है। जैसे मारुति जैसी कंपनी टायर्स की अगर मैं बात करूं तो एम आर एफ, सीएट जैसी कंपनी से Outsourcing करती है। गाड़ियों पर होने वाला जो पेंट होता है ना, वो पेंट भी आउटसोर्स होता है, जैसे एशियन पेंट, किप्सी कोटिंग। इसके अलावा गाड़ी में लगने वाली जो बैटरी है वो भी किसी ना किसी कंपनी से आउटसोर्स की जाती है, जैसे एमरॉन या एक्साइड। अगर आप देखेंगे तो कार के अंदर जो वायरिंग होती है ना, वो भी याकाजी जैसी कंपनी, गाड़ियों में लगने वाले शीशे सेंट गोबिन, गाड़ियों में लगने वाले लॉक्स मिंडा जैसी कंपनी, इंजन के अंदर लगने वाले बहुत सारे स्पेयर पार्ट बॉश जैसी कंपनी बनाती है, सॉफ्टवेयर कोई और कंपनी बनाती है, उसका मदरबोर्ड मतलब ईसीएम कोई और कंपनी बनाती है। मतलब एक गाड़ी में जब उसकी manufacturing की जाती है तो 200 से ज़्यादा वेंडर, 200 से ज़्यादा लोग वहाँ पर मटेरियल सप्लाई करते हैं। इसका मतलब कार manufacturing कंपनी भी बहुत अधिक Outsourcing करती है। अब आपको लगेगा सर आपने एग्जाम्पल मारुति कंपनी का लिया, हम तो इतने बड़े पैमाने पर सोच नहीं रहे हैं। फ्रेंड्स, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस बिजनेस के बारे में सोच रहे हैं, फर्क इस बात से पड़ता है, आपको ये पता होना चाहिए हर इंडस्ट्री में चाहे बिजनेस छोटा हो या बड़ा, Outsourcing बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाती है। चलिए इस बात को मैं एक दूसरे उदाहरण के माध्यम से बताता हूं। आप देखिए, आज हम बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की बात करें, और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का मतलब ये नहीं है कि करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट लगा के बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन हो रहा है। एक छोटा मकान भी बनता है, चाहे वो सौ गज का, दो सौ गज का, पाँच सौ गज का हो, या पूरी की पूरी टाउनशिप भी बनती है। तो वहां पर किसी भी कंस्ट्रक्शन को करने के लिए जो महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं वो कौन होते हैं? Interior designer, contractor, builder, architect. और आपको जान के आश्चर्य होगा, ये सारे प्रोफेशनल्स सारी चीज़ों का प्रोडक्शन खुद नहीं करते, ये भी Outsourcing करते हैं। जैसे आर्किटेक्ट्स जो होते हैं उनको किसी भी तरह के मटेरियल की रिक्वायरमेंट है, वो अलग अलग वेंडर को कॉन्टैक्ट करते हैं, उनसे उनकी प्राइस लिस्ट लेते हैं, कॉस्टिंग लेते हैं, मटेरियल की क्वालिटी चेक करते हैं और उसका ऑर्डर प्लेस उनको कर देते हैं, है ना। जैसे मैं एग्जांपल बोलूं, अगर किसी बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो जो कॉन्ट्रैक्टर है या जो उसका ठेकेदार है उसको किस किस चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, जैसे bricks, stone, concrete, cement, steel bar, scaffolding, wood, hardware, sanitary और हज़ारों ऐसी चीज़ें जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में लगती हैं। और एक बार जब बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन पूरा हो जाता है तो उसके बाद वहाँ पर kitchen, wardrobe, vanity, LED panel, gate, grill, railing, windows, lights, wallpaper और इसके अलावा इन सारी चीज़ों को करने के लिए ना जो प्लानिंग लगती है वो आर्किटेक्चर कंपनी करती है या इंटीरियर डिजाइनिंग कंपनी करती है। जैसे आर्किटेक्चर प्लान डिजाइन करना, उनकी टू डी एंड थ्री डी, कैसा रूम होगा, कैसा इंटीरियर होगा, कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, कैसा बाथरूम बनेगा, कैसे किचन बनेगी, सारा का सारा प्लानिंग होता है। प्लान का एग्जीक्यूशन करने का काम किसका है? कॉन्ट्रैक्टर का है या आर्किटेक्ट का है या उस पर्सन का है जिसने पूरा का पूरा टर्न की प्रोजेक्ट लिया है। उसके अलावा साइट सुपर सुपरविजन, ये करना भी उन्हीं का काम है जिन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट लिया है। तो इंटीरियर डिजाइनिंग से लेकर कंस्ट्रक्शन से लेकर हर उस इंडस्ट्री में जिसके बारे में आप सोच सकते हैं वहाँ पर हर चीज़ का आउटसोर्स होता है। हर मैन्युफैक्चरर जो प्रोडक्ट बना रहा है वो हंड्रेड परसेंट manufacturing खुद नहीं करता। जैसे मान लीजिए रेडीमेड गारमेंट की मैं बात करता हूँ तो वहाँ पर फैब्रिक बनाने वाली कोई और कंपनी है, धागा बनाने वाली कोई और कंपनी है, उससे संबंधित जो बटन और एक्सेसरी लगती है उसको बनाने वाली कोई और कंपनी है, अंदर की फीलिंग होने वाला जो अस्तर है या दूसरी चीज़ें लगती है उसकी कोई और कंपनी है, टेलरिंग एंड डिजाइनिंग की एक अलग कंपनी है, उसको बनाने के बाद मार्केट में सेल करने के लिए अलग कंपनी है। तो ये कंपनीज भी तो Outsourcing करके बिजनेस को इकट्ठा करती हैं। तो आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि भाई manufacturing सेटअप लगाऊंगा तभी बिजनेस कर पाऊंगा? फाइन, तो और बात करते हैं। इसके अलावा आप अगर देखें कि अगर मुझे बिजनेस में Outsourcing करना है तो उसके स्टेप्स क्या होने चाहिए, ये बात तो आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होगी कि आप भी जिस इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं वहां पर आप आसानी से Outsourcing करके काम कर सकते हैं। Outsourcing करनी है लेकिन ये बिजनेस शुरू करना है नया और आपके पास कोई प्रोडक्ट नहीं है तो काम शुरू कैसे करेंगे? सबसे पहली चीज, सिलेक्ट अ प्रोडक्ट। सबसे पहला जो काम है ना, आप जिस तरह की इंडस्ट्री में एंटर होना चाहते हैं उसका प्रोडक्ट सिलेक्ट करो और प्रोडक्ट सिलेक्ट करने के बाद मन बना लो कि मुझे इसी इंडस्ट्री में काम करना है और एक दिन बहुत बड़ा manufacturing सेटअप बना के खड़ा कर देना है। लेकिन बड़ा manufacturing सेटअप लगाने के लिए मैं एक साथ अपनी पूंजी नहीं लगाऊंगा क्योंकि वर्तमान में मेरे पास इतनी पूंजी नहीं है। तो मुझे करना क्या है, Outsourcing करनी है। उसके बाद get information from market as end user. देखिए हर प्रोडक्ट, चाहे वो आप बना रहे हैं या manufacturing कंपनी बना रही है या कहीं से भी आ रहा है, कोई ना कोई एंड यूजर उसका है जो उसका इस्तेमाल कर रहा है। अब आपको उस प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन मार्केट से ग्रैब करनी है एज ए एंड यूजर। जैसे अगर मान लीजिए आपको मॉड्यूलर किचन बनाना है तो आप as a buyer modular kitchen के शोरूम पर जाएं, जहां जहां manufacturing होती है वहां जाएं, वो किस तरह से मटेरियल देते हैं, क्या क्या प्रोडक्ट लगाते हैं, क्या क्या हार्डवेयर लगाते हैं, क्या एक्सेसरीज लगाते हैं, उसकी सारी knowledge as a end user इकट्ठा करें ताकि आपको ये पता हो कि ग्राहक के क्या प्रश्न होते हैं। फाइन। और आपको ये भी पता लगेगा मार्केट में किस तरह के प्रोडक्ट की डिमांड है, आपको ये भी पता लगेगा उस प्रोडक्ट का सेलिंग प्राइस कितना है, आपको ये भी पता लगेगा कि उस प्रोडक्ट में कितने कॉम्पिटिटर हैं। उसके बाद सर्च सप्लायर, हर प्रोडक्ट को बनाने वाले या सप्लाई देने वाले बहुत सारे Suppliers हैं।
आप India Mart, Trade India, Exporter India या गूगल में जो manufacturing प्रोडक्ट लिख के आप सर्च करेंगे, जैसे किचन मैन्युफैक्चरर या फर्नीचर मैन्युफैक्चरर, जो भी चीज़ आप सर्च करेंगे बहुत सारे Suppliers आपको मिलेंगे। अब उन Suppliers में से देखना है कि वो भी सप्लायर कहीं Outsourcing तो नहीं कर रहे। जैसे आपने आउटसोर्स Business करने के बारे में सोचा कि हो सकता है वो भी आउटसोर्स कर रहे हो, तो आपको उस रेफरेंस तक पहुंचना है जहां आपको ये पता लग जाए कि ये व्यक्ति manufacturing करता है। मैन्युफैक्चरर और वेंडर तक पहुंचने के बाद आप उनकी एक लिस्ट बनाएं और लिस्ट बनाने के बाद उनसे मीटिंग करें। मीटिंग करने के बाद गेट प्रोडक्ट सैंपल, उनसे प्रोडक्ट के सैंपल्स इकट्ठा करें, कैटलॉग लें, प्राइस लिस्ट लें और सारी जानकारी लें। इसके बाद जब आपके पास प्रोडक्ट के सैंपल भी हो, उसकी प्राइस लिस्ट भी हो, उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी हो, तो अपने वेंडर से टर्म्स एंड कंडीशंस के बारे में बात करें। उसको बताएं कि मैं इस इंडस्ट्री में आपको Outsourcing के लिए अपना वेंडर बनाना चाहता हूं, आपसे मटेरियल सप्लाई चाहता हूं, आप मुझे अपनी टर्म्स एंड कंडीशन बताओ। जैसे टाइम ऑफ डिलीवरी, मैं आपको कोई ऑर्डर प्लेस करूंगा, कितने दिन में मुझे आप मटेरियल डिस्पैच कर देंगे, पेमेंट टर्म्स कैसे कैसे पेमेंट लेंगे, डिलीवरी टर्म कैसे डिलीवरी करेंगे, आफ्टर सेल सर्विस, अगर आपके प्रोडक्ट में किसी तरह की कोई कमी आती है, कोई सर्विस की रिक्वायरमेंट होती है, तो आप क्या क्या प्रोवाइड करेंगे और कैसे प्रोवाइड करेंगे। आपके प्रोडक्ट में किस किस चीज़ की क्या क्या गारंटी और वारंटी है, क्या क्या चीज़ रिप्लेस होगी, क्या क्या चीज़ रिपेयर हो सकती है, ये सारी जानकारी आप एक वेंडर से ले सकते हैं, मतलब सप्लायर से ले सकते हैं या मैन्युफैक्चरर से ले सकते हैं। और उसके बाद वो सारी जानकारी इकट्ठा करने के बाद बाज़ार में एंटर कर सकते हैं उस प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, क्योंकि बहुत सारे बायर्स को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप मैन्युफैक्चरर हैं या नहीं। फाइन। और इन सब के पीछे का बैकबोन क्या है, आपको कंपनी का रजिस्ट्रेशन करना है, कंपनी का फॉर्मेशन करना है, उसके लिए सेपरेट वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। नेक्स्ट जो आप बात करेंगे हम, जो कंसेप्ट है उसमें क्या करना है, अब आपके पास देखिए प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट से रिलेटेड प्राइस लिस्ट है, उसके रिलेटेड डिटेल है, उससे रिलेटेड टर्म्स एंड कंडीशन सब क्लियर है, वेंडर सारे क्लियर है। अब आपको क्या करना है, सर्च बायर, अपना ग्राहक ढूंढना शुरू करें। और मैंने स्पेशल वीडियो दिया हुआ how to find out international buyer, अगर आपको एक्सपोर्ट करना है तो इंटरनेशनल बायर कैसे ढूंढें, how to grow your sale, sale को कैसे बढ़ाएं, इससे रिलेटेड बहुत सारे Videos चैनल पर मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मजे के लिए वीडियो देख रहे हैं ना, तो ये चैनल आपके लिए नहीं है। मेरा रिक्वेस्ट है इसको सब्सक्राइब भी मत करना। अगर आपको सिर्फ एंटरटेनमेंट चाहिए, टाइम पास चाहिए और आपको कुछ इंप्लीमेंट नहीं करना। अगर आप सच में Business को लेकर सीरियस हैं तभी ये वीडियो को ध्यान से देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि Business से रिलेटेड कोई वीडियो मिस ना हो। उसके बाद ऑफर प्रोडक्ट विद प्राइसिंग, आपने जो बायर ढूंढे हैं उनसे रेगुलर बात करें, कैटलॉग भेजें, ब्रोशर भेजें, उनसे प्राइसिंग की बात करें, ऑर्डर की बात करें, and get order with advance, उनसे एडवांस पेमेंट लें और ऑर्डर रिसीव करें। और जैसे ही ऑर्डर आपके पास आए वो ऑर्डर तुरंत उठाकर कहाँ लगा दें, अपने सप्लायर या वेंडर के पास जो आपको सप्लाई मटेरियल देने वाला है। ऑर्डर के लिए फॉर एग्जांपल आपने कोई प्रोडक्ट सेल किया, उसकी वैल्यू पाँच लाख रुपए है और आपको पता है उसमें आपको बीस परसेंट का प्रॉफिट आने वाला है, मतलब एक लाख रुपए आपका प्रॉफिट है, तो आपकी कॉस्ट कितनी आ गई, चार लाख रुपए। तो आप अपने वेंडर को दो लाख रुपए एडवांस दो, ऑर्डर प्लेस करो, क्योंकि आपको क्लाइंट से ढाई लाख रुपए एडवांस मिला हुआ है। और जैसे ही आपका सप्लायर मटेरियल बना के रेडी करे, अपने बायर को इन्फॉर्मेशन भेजो, आपका मटेरियल रेडी है सर, पेमेंट कराओ। जैसे ही वो पेमेंट कराएगा मटेरियल डिस्पैच कर दे। और रेगुलर इसी तरीके से काम करते रहें, पूरा का पूरा फोकस करें बायर ढूंढने पर, अपने प्रोडक्ट के नए कैटलॉग डिज़ाइन करने पर, नई मार्केटिंग स्ट्रेटेजी को सर्च करने पर, गूगल प्लेटफॉर्म के ज़रिए कैसे बिजनेस को बढ़ाएं, डिजिटल प्लेटफॉर्म के ज़रिए कैसे एक्सप्लोर करें, ये सारे Videos आपको इस चैनल पर मिल जाने वाले हैं। ये सब कुछ करने के बाद आप आसानी से एक अच्छा सेल्स वॉल्यूम जनरेट कर पाएंगे और कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको manufacturing करने की। एक समय ऐसा आएगा जब आपको लगेगा कि अब मैं इतना सेल कर पा रहा हूं कि मुझे वेंडर से लेना महंगा पड़ रहा है और खुद की manufacturing सस्ती। उस समय पर आप अपना खुद का manufacturing सेटअप लगाओ, क्योंकि आपको बैंक भी लोन देने के लिए तैयार होगा, आपके पास बिजनेस की पास्ट परफॉर्मेंस होगी, आपके पास बहुत बड़ा मार्केट में बायर होगा, जो बायर आपसे रेगुलर मटेरियल लेगा तो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा लोन लेने का, और आसानी से लोन लेने के बाद अपना बिजनेस सेटअप करें। हर एक चीज़ में ना या तो पैसा लगेगा या समय, लेकिन दोनों ही केस में मेहनत जरूर लगेगी। तो अगर आप मेहनत करने से यदि घबराएंगे नहीं तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आपकी स्थिति में है। यदि आप निरंतर मेहनत करें, सही डायरेक्शन के साथ काम करें, तो आप भी आसानी से बड़ा सेटअप कर सकते हैं। हमारी कंपनी भी यही काम करती है। हमारी कंपनी क्या करती है, हम लोग स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की manufacturing करते हैं। आज पूरे इंडिया में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम है, हमारा खुद का manufacturing का बहुत बड़ा सेटअप है ताकि हम हमारे शोरूम्स को मटेरियल सप्लाई दे सकें। और ना केवल हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम बल्कि हमारे डीलरशिप शोरूम भी हैं, फ्रेंचाइजी शोरूम भी हैं, एसोसिएट पार्टनर भी हैं, एफएलबी पार्टनर भी हैं, बीआरपी पार्टनर भी हैं। तो हम लोग हमारे बहुत बड़े नेटवर्क के साथ मिलकर stainless steel modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes, इन सब की manufacturing करते हैं। और हमारी manufacturing में भी हम भी Outsourcing करते हैं। किस किस चीज़ की? हार्डवेयर जर्मनी से आता है, हैटिक जैसी company, Blum, Hafele, Grass. Steel, steel हमें जिंदल से आता है, तो जिंदल से हम स्टील प्रोक्योर करते हैं, फिर उसकी लेजर कटिंग, बेंडिंग वगैरह सब कुछ करके असेंबल करके और जर्मन हार्डवेयर फिट करके प्रोडक्ट तैयार करते हैं, इंस्टॉलेशन हम लोग करते हैं। इसके अलावा पेंट, पेंट हमें एशियन पेंट, किप्सी और बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो high quality PU paint, automotive paint बनाती है जो गाड़ियों पर लगता है। जैसे मारुति पेंट कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट करती है, ऐसे हम भी कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि हमारे पास number of franchisee, number of dealer, distributor, हमारा नेटवर्क बहुत स्ट्रांग है, इसलिए हम बड़ी manufacturing सेटअप चला पा रहे हैं। और यदि आपको लगता है कि आप भी बिजनेस में हमारे साथ जुड़कर एज अ आउटसोर्स बिजनेस हमारे साथ मिलकर कर सकते हैं, तो आप एज अ शोरूम ओनर काम कर सकते हैं, एज अ डीलर काम कर सकते हैं, एज अ एफएलबी पार्टनर काम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में पैसे कितने हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि आपका विजन क्या है, आपका लक्ष्य क्या है। उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए उन सभी नेटवर्क के लोगों को अपने साथ जोड़ें और एक बेहतरीन बिजनेस नेटवर्क बनाएं और पूरे इंडिया में अपने बिजनेस को ले जाएं। बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है ना, तो वो कमेंट बॉक्स में आप हमें जरूर लिखें। कोई इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसलिए मैं आप लोगों के लिए अपने बिजनेस टाइम से एक एक्स्ट्रा टाइम निकालकर बिजनेस Videos बनाता हूं और अपने प्रैक्टिकल अनुभव के आधार पर बनाता हूं कि कैसे मैंने अपने बिजनेस को एस्टेब्लिश किया। और मैं कामना करता हूं कि आप भी मेहनत करें और मेरी तरह आप भी एक इंडस्ट्री का संचालन करें आने वाले समय में। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।